नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि citalin forte tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, citalin forte tablet को कैसे लेना चाहिए और citalin forte tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि citalin forte tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि citalin forte tablet को लेने के बाद कितनी देर बाद नींद आनी शुरू हो जाती है और कितनी देर तक citalin forte tablet का असर रहता है। citalin forte tablet का उपयोग डिप्रेशन होने पर और एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए citalin forte tablet का उपयोग किया जाता है। citalin forte tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर citalin forte tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी citalin forte tablet का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। citalin forte एक ब्रांड नेम है। citalin forte tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। citalin forte tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्लोनाजेपाम 0.5 mg और एसिटालोप्राम 10 mg होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि citalin forte tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। citalin forte tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर citalin forte tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर citalin forte tablet को सुबह के समय भी लेने की सलाह दे सकते हैं। citalin forte tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको citalin forte tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों में citalin forte tablet को लेने के बाद एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर नींद आनी शुरू हो जाती है और citalin forte tablet का असर छह घंटे से लेकर बारह घंटे तक रह सकता है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में citalin forte tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में citalin forte tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, पसीना अधिक आना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना, बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना और उबासी आना आदि side effects citalin forte tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा citalin forte tablet की वजह से याददाश्त कमज़ोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक citalin forte tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। citalin forte tablet को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद न आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। महिलाओं में citalin forte tablet की वजह से उनके मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं। citalin forte tablet की वजह से पुरुषों की सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और सेक्स के दौरान सीमन निकलने में देरी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि citalin forte tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लंबे समय तक citalin forte tablet को लेने से citalin forte tablet की आदत पड़ सकती है, इसलिए citalin forte tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने citalin forte tablet को लेने की सलाह दी है। citalin forte tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और citalin forte tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि citalin forte tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है। मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और आंखों में ग्लूकोमा होने पर citalin forte tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना citalin forte tablet को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को citalin forte tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे क्लोनाजेपाम या एसिटालोप्राम आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को citalin forte tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए citalin forte tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना citalin forte tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका citalin forte tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।